Hello everyone, welcome to my channel. तो फ्रेंड्स, आज मैं शेयर करने जा रही हूँ दिवाली पर बनने वाली मिठाइयों की रेसिपी, और वो भी बिल्कुल इजी तरीके से। तो मैं आज मावा की मिठाइयाँ शेयर करूँगी। तो सबसे पहले हम मावा ले लेंगे और उसमें एक कप बूरा डाल देंगे, और हमने दो कप मावा लिया है और इसको इस तरीके से अच्छे से इसमें मिक्स कर लेंगे। बिल्कुल अच्छे से मिक्स करना है इसमें, और ये मिठाई झटपट बनकर तैयार हो जाती है। तो देखिए, ये हमने इसमें अच्छे से मिक्स कर लिया है बूरे को, और अब हम इसको कढ़ाई में डालेंगे और हल्का सा गरम कर लेंगे, जिससे ये अच्छे से सेट हो जाए। जब हम इसे जमाएं तो देखिए इस तरीके का, देखिए कितना अच्छा टेक्सचर आया है। सेम ऐसे ही हमें तैयार करना है। तो देखिए, ये हल्का बूरे ने पानी छोड़ दिया है। तो इस तरीके से हमें अब इसे कोई भी टिन लेंगे या ट्रे लेंगे मिठाई की, और ये मैंने ग्रीस कर दिया है घी से। और अब हम इसमें डाल देंगे इसको सारे बैटर को। आप किसी भी ट्रे में, कोई भी थाली, प्लेट, उसमें जमा सकते हो इसको, और कोई भी शेप दे सकते हो। मैं इसको अलग तरह की शेप दे रही हूँ, इसलिए इसमें ये केक टिन है, इसमें डालकर इसे जमा रही हूँ। तो इसको सेट होने के लिए रख देंगे हम दो तीन घंटे के लिए। ये जल्दी ही सेट हो जाती है। ये सेट हो चुकी है, ये मैंने बाहर निकाल ली है, देखिए। और अब हम इस तरीके से इसकी साइड्स को अलग कर लेंगे किसी भी चाकू की सहायता से, और इसको पलट देंगे इस तरीके से। तो देखिए कितनी आसानी से निकल गया है। और अब हम कोई भी ड्राई फ्रूट्स लेंगे, यदि हो तो डालिए और नहीं हो तो स्किप कर सकते हैं। ये मैंने पिस्ता लिया और इस तरीके से हम किसी भी तरीके से, और ये ड्राई फ्रूट्स हम पहले भी डाल सकते हैं इसमें। ये तो मैं डेकोरेशन के लिए डाल रही हूँ, तो आप कैसे भी डाल सकते हो। अब हम कट कर लेंगे ट्रायंगल शेप में, आप कोई भी शेप दे सकते हो कट करते वक्त। तो देखिए ये बड़ी आसानी से कट जाती है और बहुत टेस्टी लगती है मावा की मिठाई, और ज, बहुत जल्दी बनकर तैयार भी हो जाती है। आप भी इस तरीके से ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो देखिए ये हमने इसको कट कर लिया है और बहुत अच्छी बर्फ़ी बनकर तैयार हुई है। सेम ऐसे ही हमें बनाना है। तो फ्रेंड्स, ये रेसिपी पसंद आए तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर करना। अब हम दूसरी रेसिपी शेयर करेंगे मावा की। ये डबल लेयर में तैयार करेंगे। तो ये हमने मावा लिया है और इसको हम गरम कर लेंगे, गैस को ऑन कर देंगे कम फ्लेम पर। और ये हमने बूरा लिया है, आप शुगर पाउडर भी ले सकते हो। और ये हमने आधा कप बूरा लिया है और डेढ़ कप मावा। इसको हम इसमें अच्छे से मिक्स कर लेंगे, बिल्कुल अच्छे से। तो देखिए ये हमने मिक्स कर लिया है। इस तरीके से गैस के फ्लेम कम रखते हुए, जिससे इसमें अच्छे से मिक्स हो जाता है ये। अब हम एक पार्ट एक कटोरी में निकाल लेंगे इस तरीके से, बिल्कुल ऐसे ही हमें निकालना है। और एक पार्ट को हम कढ़ाई में ही रहने देंगे और इसमें हम फूड कलर ऐड करेंगे, ऑरेंज फूड कलर। ये ऑप्शनल है, यदि आप डालना चाहते हो तो डालिए, नहीं तो स्किप भी कर सकते हो। एक कलर की मिठाई बनाकर तैयार कर सकते हो इसी तरीके से। अब हमें इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है, सेम ऐसे ही देखिए। और अब हम फिर से एक कटोरी लेंगे, उसमें इसको निकाल लेंगे। तो ये दो कलर की मिठाई बनकर तैयार होगी। ये भी खाने में, मावे की मिठाइयाँ वैसे ही खाने में बहुत टेस्टी लगती हैं और सभी को पसंद भी आती हैं। तो ये हमने डिब्बा लिया है मिठाई का और इसमें हमने बटर पेपर लगा दिया है ग्रीस करके। ये मैंने बटर पेपर घर पर ही बनाया है। और अब हम एक पार्ट डालेंगे सिंपल वाला सबसे पहले, और इसको हम फैला लेंगे, इसमें फ्लैट कर देंगे बिल्कुल इस तरीके से चम्मच की सहायता से। तो देखिए ये हमने फ्लैट कर दिया, सेम ऐसे ही हमें फ्लैट करना है। अब हम दूसरा पार्ट लेंगे जो हमने इसमें कलर मिलाया था, फूड कलर ऑरेंज, इसको भी हम इसके ऊपर डालेंगे इस तरीके से और इसको भी सेम प्रोसेस से हमें फ्लैट करना है। तो फ्रेंड्स अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर देना बेल आइकन के साथ। तो ये हमने इसको भी इस तरीके से फैला दिया है, इसमें फ्लैट कर दिया है, सेम ऐसे ही हमें फ्लैट करना है। और अब हम इस पर ड्राई फ्रूट्स लगाएंगे। ये मैंने बादाम लिए, आप कोई भी ड्राई फ्रूट्स ले सकते हो। और इस तरीके से हम इस पर सजा देंगे इनको, आप किसी भी तरीके से डाल सकते हो। तो इस तरीके से हम सारे पर डालकर इस तरीके से प्रेस कर देंगे। तो देखिए देखने में कितनी अच्छी लग रही है, खाने में उतनी ही टेस्टी लगती है। अब हम इसको सेट होने के लिए रख देंगे फ्रिज में। आप बाहर भी रख सकते हो, फ्रिज में भी रख सकते हो दो तीन घंटे के लिए। और अब हम इसको इस तरीके से पलट देंगे। देखिए अच्छे से सेट हो चुकी है, जितने अच्छे से सेट होगी उतने अच्छे पीसेज कटेंगे।
और ये बटर पेपर हम निकाल देंगे। ये मैंने सिंपल पेपर कागज़ का बनाया है, जो प्लेन पेपर होता है वाइट, उस पर मैंने घी ग्रीस कर दिया था और उस तरीके दोनों तरफ़ से, और इस तरीके से हम घर पर भी बटर पेपर बना सकते हैं। और अब हम एक थाली या प्लेट लेंगे और उस पर इसको फिर से उलट देंगे इस तरीके से। तो देखिए, वाह, कितनी अच्छी मिठाई बनकर तैयार हुई है। और अब हम कोई भी चाकू लेंगे और उसकी सहायता से इसको पीसेज में कट कर देंगे। आप कोई सी भी शेप दे सकते हो पीसेज में। तो इस तरीके से हमें इसको कट करना है और इसे आप ज़रूर ट्राई करना दिवाली पर। कलरफुल मिठाई, कलरफुल बर्फ़ी, मावा बर्फ़ी। तो इस तरीके से देखिए कितने आसानी से इसके पीसेज अलग हो गए हैं। सेम ऐसे ही हमें तैयार करनी है। और मैं आपको तोड़ कर भी बता देती हूँ इसका टेक्सचर। बहुत अच्छा टेक्सचर आया। देखिए डबल लेयर में हम इसको तोड़ भी लेते हैं जिससे इसका पता चल जाए। वाह, तो ये हमारी मावा की बर्फ़ी बनकर तैयार है। तो इसे भी आप लाइक और शेयर ज़रूर करना, पसंद आए तो। और अब हम तीसरी तरह की मिठाई बनाकर तैयार करेंगे। तो उसके लिए हम ये हमने नारियल मावा बर्फ़ी बनाकर तैयार करेंगे। तो ये हमने नारियल बुरादा लिया है, डेसिकेटेड कोकोनट, और इसको हम इस तरीके से हल्का सा भून लेंगे, लो फ्लेम पर सेक लेंगे इसको। हमें बहुत ज़्यादा तो इसे सेकना नहीं है, पर हल्का सा सेक लेना है इसे इसी तरीके से चलाते हुए। और ये मैंने मावा वाली कढ़ाई ली है, उसमें ही मैं इसको सेक रही हूँ। और ये मावा है, ये थ्री फोर्थ कप मावा है। इसको हम इसमें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और गैस हमारे चालू है और इसमें इसमें अच्छे से हमें इसको मिक्स करना है। देखिए इस तरीके से बिल्कुल एक साथ। ये भी खाने में टेस्टी लगती है नारियल की बर्फ़ी। और अब हम इसमें चाशनी ऐड कर देंगे। ये मेरे पास मैंने चाशनी बनाई थी। और चाशनी की रेसिपी में आप मेरे चैनल पर देख सकते हो, एक तार, दो तार और तीन तार की चाशनी। तो देखिए ये हमने इसमें डाल दिया। अब हम गैस का flame low medium to high रखेंगे और उस पर इसे अच्छे से पका लेंगे गाढ़ा होने तक। तो इसी तरीके से हमें इसको चलाते रहना है बीच बीच में। तो देखिए इतना गाढ़ा कर लेना है।
और अब हम इसको भी कोई थाली या प्लेट में इस तरीके से बटर पेपर लगाकर डाल देंगे। सेम ऐसे ही हमें डालकर तैयार करना है। तो फ्रेंड्स, दिवाली पर आप ये मिठाइयाँ ट्राई कर सकते हो। बहुत ईजी रेसिपी है और तीन तरह की मिठाइयाँ मैंने बनाकर बताई हैं आपको। और ये मिठाइयों की रेसिपी आपको पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर देना आप। तो ये हमने इसको फ्लैट कर दिया इस तरीके से। बिल्कुल सेम ऐसे ही हमें इनको फ्लैट करना है। तो आप इस पर पिस्ता, बादाम, तो मैंने ये बादाम लिया, इस तरीके से हम इस पर फैला देंगे। और इसको फिर से चम्मच की सहायता से हमें इनको प्रेस कर देना इसी तरीके से डालकर। और ये पिस्ता लिया हमने, तो इन दोनों को हम इस तरीके से अच्छे से इस पर फैला लेंगे, डाल देंगे। और उसके बाद हम इनको प्रेस कर देंगे जिससे अच्छे से सेट हो जाए, निकले नहीं बाहर। बिल्कुल सेम ऐसे ही हमें इनको प्रेस करना है। तो फ्रेंड्स, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि अगली रेसिपी मैं क्या बनाऊं दिवाली पर। तो ये हमने अब हम इनको सेट होने के लिए रख देंगे दो घंटे के लिए। उसके बाद कट करेंगे। तो दो घंटे हो चुके हैं।
अब हम इनको कट कर लेते हैं। ये बिल्कुल आसानी से कट जाएंगी। आप कोई भी चाकू लीजिए, उसकी सहायता से इस तरीके से हम इनको कट कर लेंगे और किसी भी शेप में हम कट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो आपको पसंद आए तो आप मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करना और मेरे चैनल को बेल आइकन के साथ सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। तो मिलते हैं फ्रेंड्स एक नई रेसिपी के साथ बहुत जल्द। धन्यवाद।